तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं linear equation in two variable NCERT 3.1 का क्वेश्चन आंसर आज हम सोल्व करेंगे। तो आइए सोल्व करते हैं। तो हमारा आज जो होगा linear equation in two variable, equation in two variable, ठीक है। तो एनसीईआरटी, एनसीईआरटी 3.1 का क्वेश्चन आंसर हम आज करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है उसको करते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, चलिए तो ये हमारा क्वेश्चन है, तो इसको आइए सोल्व करेंगे। क्वेश्चन है ten student of class tenth took part in mathematics quiz. मतलब टेंथ स्टूडेंट है जो class 10 का बच्चा है, ठीक है, उसमें क्या बोल रहा है कि मैथमेटिक्स क्यूज में वो सब क्या कर रहा है, पार्टिसिपेट कर रहा है। If the number of girls is 4 more than the number of boys, number of girls is 4 more than the number of boys, मतलब बॉयज से जितना बॉयज का संख्या है उसे 4 ज़्यादा गर्ल्स का संख्या है। Find the number of boys and girls who took part in the quiz. तो बॉयज और गर्ल्स का नंबर बताना है जो क्यूज में पार्टिसिपेट किया है। तो आइए सोल्व करते हैं। चलिए तो यहाँ पे हम इसको कैसे सोल्व करेंगे देख लेते हैं। तो यहाँ पे मान लेते हैं let the number of boys, number of boys be x and number of girls be y, ठीक है। तो number of girls, number of boys को मान लिए x और नंबर ऑफ गर्ल्स को मान लिए y, क्लियर है। चलिए अब क्या बोल रहा है, tenth students of class tenth took a part in mathematics quiz. मतलब टोटल कितना स्टूडेंट है, टोटल जो है 10 स्टूडेंट है। तो यहाँ पे बॉयज़ का संख्या x है और बॉय गर्ल्स का संख्या y है, तो टोटल स्टूडेंट कितना है 10। इसलिए यहाँ पे हमारा पहला इक्वेशन क्या हो जाएगा, दोनों बॉयज़ और गर्ल्स को जोड़ देंगे तो किसके बराबर आ जाएगा, यानी कि x प्लस वाई बराबर 10। इक्वेशन फर्स्ट आ गया। चलिए इक्वेशन सेकेंड कैसे फाइंड आउट करेंगे, if the number of girls is 4 more than the number of boys, मतलब जितना बॉयज का संख्या है उससे 4 अधिक गर्ल्स का संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, Y बराबर यानी कि गर्ल्स का संख्या क्या है, ज़्यादा है, तो हमको क्या करना है, गर्ल्स और बॉयज़ की संख्या को इक्वल करेंगे। तो देखिए y बराबर क्या हो जाएगा, x प्लस फोर है कि नहीं, तभी नहीं दोनों बराबर होगा। तो एक इक्वेशन यहाँ से आ जाएगा, तो यहाँ पे इसको अगर हम करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस एक्स प्लस वाई बराबर फोर, ठीक है। तो ये हमारा दूसरा इक्वेशन हो गया। अब दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, सोल्व करेंगे। तो आइए सोल्व करते हैं। एक्स प्लस वाई बराबर टेन और यहाँ पे है माइनस एक्स प्लस वाई बराबर फोर। ये दोनों माइनस और प्लस कट गया, यहाँ पे वाई और वाई क्या हो जाएगा, टू वाई बराबर फोर्टीन। तो यहाँ पे वाई बराबर क्या हो जाएगा, फोर्टीन डिवाइडेड बाई टू कट जाएगा, तो वाई बराबर यहाँ पे क्या आ गया, सेवन। यानी कि वाई क्या है, गर्ल्स का संख्या है, यानी कि गर्ल्स टोटल कितना है, टोटल गर्ल्स जो है वो सेवन। चलिए टोटल कितना स्टूडेंट है, दस। तो यहाँ पे गर्ल्स का संख्या सात है, यानी कि बॉयज़ का संख्या कितना हो गया, ऑब्वियसली तीन हो जाएगा। और इक्वेशन से भी अगर हम निकालते हैं तो उतना ही आएगा, एक्स प्लस वाई बराबर टेन, वाई का वैल्यू कितना आया सेवन, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक्स बराबर यहाँ पे आ जाएगा थ्री, यानी कि बॉयज़ का संख्या कितना है थ्री। देखिए तो बॉयज़ का संख्या से चार अधिक गर्ल्स का संख्या है कि नहीं, तो ये क्या हो गया, नंबर ऑफ गर्ल्स सेवन और नंबर ऑफ बॉयज थ्री, ठीक है। तो इस तरह से क्या करेंगे, इसको हम सोल्व करेंगे। तो आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है डेट ऑफ वन पेन। चलिए तो आइए इसको क्वेश्चन में क्या कहा है, five pencil and seven pens together cost fifty rupees, whereas seven pencil and five pens together cost forty six rupees, ठीक है।
यहाँ पे सोल्व करते हैं।
Find the cost of one pencil and that one pen. तो यहाँ पे पांच पेंसिल और सेवन पेन का दाम कितना है, फिफ्टी रुपीज। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, मान लेते हैं let the one pen cost x and one pencil cost y, ठीक है। तो वन पेन कॉस्ट कितना है एक्स और वन पेंसिल कॉस्ट कितना है वाई। तो यहाँ पे फाइव पेंसिल यानी कि seven y plus pen cost कितना है एक्स यानी कि सेवन पेंस यानी कि कितना हो जाएगा, यहाँ पे फाइव पेंसिल हो जाएगा यानी कि फाइव वाई एक पेंसिल का दाम वाई है तो पाँच पेंसिल का कितना हो जाएगा, फाइव वाई। उसी तरह से एक पेन का दाम एक्स है तो सेवन पेन्स का दाम कितना हो जाएगा, सेवन एक्स। दोनों का कॉस्ट कितना है, फिफ्टी रुपीज। तो यहाँ से एक इक्वेशन आ गया। चलिए अब यहाँ पे दूसरा इक्वेशन यहाँ पे लिखेंगे, seven pencil and five pens together cost dash fifty rupees, forty six rupees. तो सेवन पेंसिल यानी कि सेवन वाई, फाइव पेन्स यानी कि फाइव एक्स बराबर कितना, फोर्टी सिक्स। ये हमारा सेकेंड इक्वेशन हो गया। अब क्या करेंगे, दोनों इक्वेशन को सोल्व करेंगे। चलिए तो यहाँ पे सोल्व कर लेते हैं। Five y plus seven x बराबर फिफ्टी और यहाँ पे seven y plus five x बराबर फोर्टी सिक्स। क्लियर है। चलिए अब क्या करते हैं, इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं सेवन से और इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं फाइव से। ठीक है, तो यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव बाई और यहाँ पे ये हो जाएगा फोर्टी नाइन एक्स, ये हो जाएगा थ्री फाइव जीरो। इसको करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव बाई और प्लस में ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स और ये हो जाएगा सिक्स फाइव जा थर्टी और फाइव फोर जा ट्वेंटी और थ्री ट्वेंटी थ्री है कि नहीं। अब इसको क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे माइनस माइनस और ये माइनस, ये तो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे कितना बचेगा, नाइन में से फाइव जाएगा तो फोर और ये फोर में से टू जाएगा तो टू। ठीक है, एक्स बराबर जीरो में से जीरो गया जीरो, फाइव में से थ्री गया टू और थ्री में से टू जाएगा वन, तो ट्वेंटी फोर एक्स बराबर वन ट्वेंटी यानी कि एक्स बराबर one twenty divided by twenty four. कितने बार में ये कैंसिल हो जाएगा, पाँच बार में, है कि नहीं, पाँच बार में ये हो जाएगा कैंसिल, यानी कि x का वैल्यू कितना आया फाइव, x का वैल्यू फाइव, यानी कि एक पेन का कॉस्ट कितना हो जाएगा फाइव रुपीज। अब हम निकाल लेते हैं पेंसिल का, तो इसमें पुट कर देते हैं फाइव बाई प्लस में सेवन एक्स बराबर फिफ्टी, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू फाइव पुट करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फाइव बाई प्लस में सेवेंटी थर्टी फाइव बराबर फिफ्टी, यहाँ पे फाइव बाई और यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टी माइनस में थर्टी फाइव। क्लियर है, तो वाई बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे थ्री, है कि नहीं। तो पेंसिल का दाम कितना है तीन रुपया, एक पेंसिल का दाम तीन रुपया आया और एक पेन का दाम पाँच रुपया आया। और यहाँ पे अगर हम इसको ये देखिए तो इस वैल्यू को हम पुट करते हैं, ये सेटिस्फाइड करता है कि नहीं, तो यहाँ पे five y plus seven x बराबर फिफ्टी है। तो चलिए वाई का वैल्यू कितना है थ्री, तो यानी कि फाइव इंटू थ्री और प्लस सेवन इंटू फाइव बराबर पचास है। देखिए तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन है कि नहीं, फिफ्टीन प्लस में कितना हो जाएगा ये थर्टी फाइव, यानी कि थर्टी फाइव बराबर सॉरी फिफ्टी बराबर फिफ्टी, यानी कि जो हमने एक्स और वाई का वैल्यू निकाला वो बिल्कुल सही है। क्लियर है? यहाँ पे भी करके देख लेते हैं। चलिए सेवन इंटू एक्स वाई का वैल्यू थ्री और प्लस फाइव इंटू फाइव बराबर कितना है, फोर्टी सिक्स है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये ट्वेंटी वन हो जाएगा और प्लस में ट्वेंटी फाइव। चलिए तो यहाँ पे फोर्टी सिक्स बराबर फोर्टी सिक्स, तो मेरा दम हंड्रेड परसेंट क्या हो गया, एक्यूरेट हो गया। ये आप इस तरह से चेक कर सकते हैं कि आपने सही बनाया गलत। क्या करेंगे, जो वैल्यू आएगा उसको इक्वेशन में पुट करके देखेंगे, तो अगर हमारा इक्वेशन एल एच एस बराबर आर एच एस आ जाएगा तो हम समझ जाएंगे कि हमारा हम जो वैल्यू निकाले वो बिल्कुल सही है। तो एक्सरसाइज ये 3.1 एन सी ई आर टी का ये पहला का दो क्वेश्चन है ए और बी, तो हमने ए और बी को सोल्व कर दिया। अब हम दूसरा क्वेश्चन को सोल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। मिलते हैं फिर, थैंक यू सो मच।